क्या आपके पास भी है पुराने कपड़ों का ढेर? तो हो जाइए रेडी और आइए मेरे साथ बनाते हैं कुछ स्पेशल। सो हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे हो। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बना रहे हैं पुराने दुपट्टे से एक खूबसूरत सा पर्स और मुझे विश्वास है ये आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं क्या कर रही हूँ, मैंने ये एक आटे का बैग लिया है जो कि प्लास्टिक बैग मार्केट में से आते हैं। ये पाँच किलो वाला बैग था, मैंने वही लिया है। तो इस बैग को मैंने गोल शेप में कट कर लिया है और इसी आकार में मैं दुपट्टे के टुकड़ों को भी कट कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने जो दुपट्टे का बॉर्डर वाला हिस्सा था, उस बॉर्डर वाले हिस्से को मैंने इस पॉली बैग के बराबर में ही कट कर लिया है। आधा इंच अगर फालतू रखेंगे तो आपका सिलाई में चला जाएगा। तो इस तरह से मैंने ये ऊपर नीचे के दो पर्दे कट कर लिए हैं और मैं क्या कर रही हूँ इसके ऊपर से, और अब हम ऊपर वाला यानी कि ढक्कन वाला पोर्शन बना लेंगे। तो उसको भी हमने गोल ही आकार में, छोटे आकार में थोड़ा सा कट कर लिया है। तो इस तरह से ये मेरे पास तीन टुकड़े हो गए हैं। अब इनको कि मैं क्या कर रही हूँ, अब मैं एक और पट्टी बना लेती हूँ। जो पट्टी हम हमारे कंधे से पर्स तक आएगी, उस पट्टी को हम अपनी हाइट के अनुसार से काट लेंगे। तो दुपट्टे के जो साइड में बॉर्डर बना हुआ था, उस बॉर्डर से मैंने अपनी कंधे वाली पट्टी को कट कर लिया और ये हमारी कंधे वाली पट्टी भी साइड वाले बॉर्डर से तैयार हो गई है। तो इस तरह से हमारा कटिंग पूरा हो गया। अब इसकी सिलाई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, सिलाई करने के बाद ये मेरा पर्स कुछ इस तरह से दिख रहा है। इसकी मैंने दोनों साइड से सिलाई लगा ली और इसके ढक्कन वाले पोर्शन को भी मैंने तैयार कर लिया है। बीच में पन्नी रख के मैंने नीचे से ये बेकार कपड़ा लगा लिया था। तो इस तरह से मेरा पर्स कुछ इस तरह का दिख रहा है। तो देखिए ये कितना आसानी से और बिल्कुल इजी वे में मेरा पर्स तैयार हो गया। इसमें कुछ भी स्पेशल नहीं किया गया है, इसके बस चारों तरफ से सिलाई लगाई गई है और ये पट्टी को मैंने जोड़ लिया है। तो इस तरह से ये बैग पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम इस पर थोड़ी सी एम्ब्रॉयडरी भी कर लेंगे। फ्रेंड, क्योंकि मेरी मशीन इस पे बहुत ही मुश्किल से चल रही थी, तो इसलिए मैंने जो इस पे लेस लगानी है उसको मैं इसमें मशीन से नहीं लगाया है, उसको मैं चिपका करके लगाऊंगी। तो देखिए मेरे पास ये लेस रखी हुई थी और इसी लेस को मैं इसके चारों तरफ से लगा लूँगी। ये लेस मैंने काफ़ी टाइम पहले ख़रीद कर रखी थी। ये मैंने दो कलर में ख़रीदी थी, ब्लैक एंड वाइट। तो ये मैं वाइट वाले कलर को इस पर लगा रही हूँ। तो देखिए जहाँ पर भी मैंने ये ऊपर वाला ढक्कन है और नीचे वाला पोर्शन है, इसके मैं किनारे किनारे पर इस लेस को चिपका दूँगी, क्योंकि मेरी मशीन इस पर बहुत ही मुश्किल से चल रही थी, इसलिए मैंने इस पर सिलाई नहीं लगाई। और अगर आपकी मशीन चल जाए तो आप मशीन से ही लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि चिपकाया हुआ तो उतर भी सकता है, लेकिन मशीन से लगाया हुआ बिल्कुल नहीं उतरेगा। तो इसलिए आप चाहे तो मशीन से ज़रूर लगा लें। तो मैंने जो ये फेविबॉन्ड था मेरे पास, उसी से मैं इस लेस को चारों तरफ से लगा रही हूँ।
तो ये लेस लगने के बाद मेरा पर्स कुछ ऐसा दिख रहा है। अब इस पर थोड़े से हम मिरर की डेकोरेशन कर लेंगे, क्योंकि मिरर की डेकोरेशन इस पर पहले से भी हुई हुई थी और इसको मैं और बढ़ा दूँगी तो ये पर्स मेरा और भी खूबसूरत लगेगा। तो इस तरह से मैं इस पर मिरर लगा रही हूँ। तो देखिए ये भी मैं फेवी बॉन्ड से ही लगा रही थी, लेकिन मुझे बाद में याद आया मेरे पास फेवी ग्लू भी रखा है। तो मैं अब ये सारी चीज़ें फेवी ग्लू से लगाऊँगी, क्योंकि अगर फेवी बॉन्ड से लगाएँगे तो उसको सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा और उतना मजबूत भी नहीं होगा जितना कि फेवी ग्लू से हो जाएगा। तो इस, इसलिए मैंने ये सारे मिरर फेवी ग्लू से ही मैं इसको फिक्स कर रही हूँ। तो फ्रेंड देखिए इस तरह से हम थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी करके कुछ अच्छा सा चीज़ें वो घर के लिए बना लेते हैं। तो देखिए इससे हमारे पैसों की भी बचत होती है और हमारे समय भी हमारा अच्छे से बीत जाता है और हमारी क्रिएटिविटी भी बनी रहती है। तो ये मिरर मैं इस पर लगा दूँगी तो ये मेरा पर्स और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। तो इसी तरह से अगर आपके पास भी पुराने दुपट्टे रखे हुए हैं, चाहे वो एम्ब्रॉयडर्ड हो या नहीं हो, प्लेन दुपट्टे भी अगर होंगे तो आप उनसे भी एक पर्स तैयार कर सकते हैं और उसके ऊपर से आप एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं, जैसे कि लेस लगा दें या लटकन लगा दें और या मिरर से वर्क कर लें या कलर से वर्क कर लें। तो इस तरह से हमारे पर्स भी तैयार हो जाएगा और हमारे दुपट्टे का भी अच्छे से यूज हो जाएगा। फ्रेंड आप सोचेंगे कि हर किसी के पास मिरर तो रखे नहीं होते या लेस रखी नहीं होती, और अगर हम लेस ख़रीदेंगे और मिरर भी ख़रीदेंगे तो ख़र्चा काफ़ी हो जाएगा, इतने में तो हम नया पर्स ही ख़रीद लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड, ज़रूरी नहीं कि आप मिरर या लेस लगा करके ही दुपट्टे से बनाए हुए पर्स को खूबसूरत बनाएंगे। इसके अलावा भी आप खूबसूरत बना सकते हैं। जैसे कि अगर आप दुपट्टे को पर्स बना रहे हैं तो आप कपड़े के ही उस पर कुछ फ्लावर बना के लगा सकते हैं या टैसल्स बना सकते हैं, या अगर आपके पास ऊन रखी है तो आप ऊन के टैसल्स लगा सकते हैं या कॉम कॉम बना के लगा सकते हैं। तो इस तरह से कई ऑप्शन होते हैं आप पर्स को डेकोरेट करने के। तो पर्स डेकोरेट हो जाएगा और खूबसूरत भी लगेगा। तो मेरे पास तो क्योंकि मैं क्राफ्ट का काम करती रहती हूँ इसलिए मेरे पास ये मिरर्स भी रखे हुए थे और लेस भी रखी हुई थी, तो मैंने इस इसलिए इस पर मिरर ही लगाने अच्छा सोचा, क्योंकि इस पर पहले से मिरर का भी वर्क हो रहा था। तो इसी तरह से अगर मैं इसी टाइप का वर्क करूँगी तो ये अच्छा लगेगा। अगर मैं इसमें फैब्रिक से या टैसल से कुछ और वर्क करती तो शायद वो उतना अच्छा नहीं लगता जितना कि इस पर मिरर वर्क लगेगा, क्योंकि इसमें पहले से ही मिरर वर्क हो रखा था। तो फ्रेंड इस तरह से हमारा जो मिरर वर्क है कुछ कंप्लीट हो जाता है। अब हम इस पर थोड़ी सी लटकन लगा लेते हैं। तो देखिए ये मेरे लहंगे की रखी हुई लटकन थी, तो इस लटकन को मैं नीचे वाले पोर्शन को लेकर के इस पर लटकन लगा दूंगी, क्योंकि सारा अगर हम लगाते तो ये काफ़ी लॉन्ग हो जाता।
मैं बस नीचे वाली लटकन को ही काट करके और सुई की सहायता से, बारीक वाली सुई मैंने ली है, सुई की सहायता से और धागे से मैं इस लटकन को पर्स में फिक्स कर दूँगी। तो देखिए ये जो मैंने लटकन कटिंग की है, अगर इसको मैं ऐसे ही लगाती तो शायद ये निकल जाती। मैंने इसके जो वीट्स है इनमें सभी में सुई डाल करके इनको फिर से मजबूत कर लिया है ताकि मेरी लटकन अच्छे से लगे और काफ़ी टाइम तक इस पर चली। तो इस तरह से मेरी ये लटकन भी इस पर लग जाती है। तो देखिए हमारा पर्स तैयार हो गया है और तैयार होने के बाद पर्स ये कुछ इस टाइप का लग रहा है। फ्रेंड, आप ही बताइए क्या ये मार्केट में बिकने वाले राजस्थानी पर्स से कुछ कम है और ये कितना महंगा लग रहा है? ये 400-500 से कम की रेंज में आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। तो इस तरह से हमारे दुपट्टे का भी यूज हो गया है और हमारे हमारे पास एक ज़रूरत की चीज़ भी बन गई है। तो फ्रेंड देखिए आपको कैसा ये पर्स लगा मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। और फ्रेंड जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके और आगे भी मैं अच्छे से अच्छे आइडियाज़ आपके सामने ला सकूँ। Bye bye.